हेलो दोस्तों, मैं कल्पना, आप सबका स्वागत है Swad Ghar Ka में। आज की रेसिपी है hare Matar ko store kaise kare कि जिससे ये साल भर तक के हम यूज़ कर सकें। सर्दियों के मौसम में आसानी से हरे मटर मिल जाते हैं और लेकिन बाकी के मौसम में हमें हरे मटर के लिए frozen matar ख़रीदना पड़ता है, जो थोड़ा सा ना महंगा पड़ जाता है। आज हम hare Matar ko store करेंगे जिससे कि हमें frozen matar ख़रीदना ना पड़े। तो चलिए hare Matar ko store करने की तैयारी करते हैं। तो यहाँ लिए मैंने हरे मटर हरे मटर को मैंने छिल के लिया हुआ है और अच्छे भरे वाले दाने वाले हमने हरे मटर का यहाँ यूज़ किया है। देखिए दाने देखिए इसके एकदम अच्छे और भरे भरे बड़े बड़े दाने हैं और कुछ ख़राब दाने हो तो उसे निकाल दीजिएगा और इसे जब धोने के लिए पानी में डालेंगे देखिएगा बारीक वाले जो दाने हैं ना ऊपर ऊपर आ जाएंगे, उसे भी निकाल के फेंक दीजिएगा। तो चलिए आगे की प्रोसेस कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने पानी को गर्म होने रखा था, देखिए पानी में उबाल आ रहा है। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच शक्कर। तो दो किलो हरे मटर में दो चम्मच शक्कर हम ऐड करेंगे। अब इसमें हम हरे मटर ऐड करते हैं। जैसे ही हम हरे मटर इसमें ऐड कर लेंगे तो देखिएगा हरे मटर ना जो है ना पानी में नीचे बैठ जाएंगे। तो इसे हमें धीरे धीरे जैसे जैसे ये पकेगा तो ये ऊपर आ जाएगा। तो हरे मटर देखिए पूरे नीचे पानी में बैठ गए हैं और कुछ जो हल्के मटर होते हैं वो ऊपर तैरते हुए दिखाई दे रहे होंगे। धीरे धीरे पकते हुए ये पूरे मटर जो है ना ऊपर आ जाएंगे। तब तक कि हम एक और तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बड़ा बाउल लिया है, उसमें हमने पानी और बर्फ़ ऐड करके रखा हुआ है। जैसे ही हमारे हरे मटर पकेंगे तो हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हरे मटर जो है ना पूरे ऊपर आ गए हैं। तो ये रेडी है, इसे हमें उबालना नहीं है और ज़्यादा पकाना भी नहीं है, सिर्फ हरे मटर को ऊपर आने देना था। तो अब गैस को ऑफ कर देंगे और इसे हमें छन्नी की सहायता से छान लेना है। और इसे डायरेक्ट हमें बर्फ़ वाला जो पानी हमने रेडी करके रखा है एक बाउल में, उसमें ऐड कर देना है। तो इससे क्या होगा, हमारे जो हरे मटर जो है वो पकना उसका जो है वो बंद हो जाएगा और इसका कलर भी बना रहेगा। तो हम इसी तरीके से सारे मटर को छान लेंगे और उसे बर्फ़ वाले पानी में ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने सारे मटर जो है ना उसे गर्म पानी से छान कर ठंडे पानी में ऐड कर लिया है। अब इसे हम हाथों से हिला देंगे जिससे कि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। तो इसे हमें अच्छे से ठंडा कर लेना है। तो यहाँ हरे मटर जो है वो ठंडे हो गए हैं। अब इसका जो पानी है एक्स्ट्रा वाला उसे सुखा लेना है। उसके लिए लिया है मैंने यहाँ कपड़े। कपड़े में हमें हरे मटर को इस तरीके से फैला लेना है। फैला लेने के बाद में हमें इसे कम से कम एक से दो घंटे तक के हवे में सुखा लेना है। इसे हमें धूप में नहीं सुखाना है, नॉर्मली हवे में ही सुखा के एक दो घंटे तक इसका पानी सुखा लेना है। एक दो घंटे हो गए हैं, इसका जो एक्स्ट्रा पानी है वो सूख गया है। अब इसे हमें स्टोर कर लेना है। तो इस तरीके की हमें पॉलीथीन होना है जो सीलबंद हो सके। तो यहाँ पे मेरे पास डोसे की पॉलीथीन है जो सीलबंद होती है, तो मैं इसका यूज़ करूँगी। आप चाहे तो इस तरीके का हल्दीराम का ना मिक्सचर का पैकेट भी मिलता है, तो उसका भी पॉलीथीन जो है ना वो सीलबंद होता है। तो आप चाहे तो इस तरीके का पॉलीथीन का भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जो मेरे दो किलो हरे मटर है वो मेरे यहाँ पे डोसे वाले पॉलीथीन में अच्छे से आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं इसमें सारे के सारे जो हरे मटर है उसे इसमें ऐड कर लूँगी। तो यहाँ पे हमने सारे मटर को पॉलीथीन में ऐड कर लिया है। ऊपर की थोड़ी जगह है ना जो खाली रहनी चाहिए, पूरा ऊपर मुंह तक के हमें इसे भरना नहीं है। अब इसे हम लॉक कर लेंगे। लॉक सिस्टम होने से ऐसा होता है ना, कभी भी हम इसे निकाल कर यूज़ कर सकते हैं और पैक करके रख सकते हैं। नहीं तो नॉर्मल वाली पॉलीथीन लेंगे तो उसे हमें हमेशा काटते रहना है और चिपकाते रहना पड़ेगा। तो ये अब रेडी है। अब इसे हमें डीप फ्रीज में डालना है, नॉर्मल फ्रिज में नहीं डालना है। ऊपर के डीप फ्रीज में बर्फ़ वाले जहाँ बर्फ़ जमता है वहाँ पे इसे रख देंगे। तो यहाँ पे हमारे जो हरे मटर है वो स्टोर करने के लिए रेडी है। आपको अगर हमारी रेसिपी पसंद आए तो उसे लाइक करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे हम साल भर कभी भी हरे मटर को यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमने फ्रोज़न मटर रेडी कर लिया है। बाज़ार से महंगे वाले फ्रोज़न मटर खरीदने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस तरीके से फ्रोज़न मटर को स्टोर कर लेंगे, सर्दियों के मौसम में आसानी से सस्ते दाम पे मिल जाता है हरे मटर। तो इसे हम इस तरीके से स्टोर कर लेंगे जिससे कि हमारे जो फ्रोज़न मटर है सालों तक की यूज़ होंगे। आप इस रेसिपी को घर में ज़रूर ट्राई करिए और हमारे वीडियो को शेयर करिए।